हेलो फ्रेंड्स, मैं chef HR Khan. आज मैं आपके लिए बनाने जा रहा हूँ soft shell crab with green herbs. ये है green coriander paste, green chilli and ginger chop, ginger garlic paste, cornflour, ये है राइस फ्लावर, यह है salt and red chilli powder and mix garam masala और यह है लेमन। ये बहुत ही अच्छा डिश है, गेस्ट बहुत पसंद करता है, बहुत टेस्टी होता है। देखिए अभी मैं इसको अच्छा से वॉश कर लिया। वॉश करके थोड़ा टिश्यू पेपर या कुछ दे के आप इसका पानी निकाल लेना। देखिए कितना सॉफ्ट है। जब ये फ्राई होगा, डीप फ्राई होगा, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट रहेगा। बहुत ही अच्छा डिश है। ये बनाना भी बहुत आसान है। आप हमें देखिए, आप इसी तरह का बनाइए। ये बहुत ही अच्छा डिश है और बहुत आसानी से बन जाता है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। ये सब तो मैं बता दिया आपको क्या है। कॉर्नफ्लावर और राइस फ्लावर जो है वो क्रिस्पी करता है और चिली पाउडर, नमक, गरम मसाला थोड़ा फ्लेवर के लिए और लेमन थोड़ा सावरनेस लाएगा। बस इसमें बहुत ज़्यादा कुछ लगता नहीं। हर्ब्स और भी आप कुछ दे सकते हैं आपको अगर पसंद आए। मैं इस पर और भी दिल लीफ दूंगा और भी कुछ हर्ब्स दूंगा बाद में, वो आपको हम दिखाएंगे। हम अभी ये सारा चीज़ को एक साथ मिक्स कर लेते हैं। एक डीप फ्राइड डिश है, इसको आप स्नैक्स में भी खा सकते हैं और इसको मेन कोर्स में भी खा सकते हैं। अभी हर्ब हमारा तैयार हो गया, उस पर हम वो क्रैब दे दिए और क्रैब का ऊपर बहुत अच्छा से इसको हम लगा लेंगे और फिर इसको हम कोटिंग करेंगे। ये देखिए अच्छा से थोड़ा मिक्स कर लीजिए, हाथ से चाप के रख दीजिए ताकि ये अच्छा से चिपक जाए। आप चाहे तो और भी कुछ स्पाइसेस दे सकते हैं, यानी हर्ब्स यूज़ कर सकते हैं। बहुत लोग रोज़मेरी देते हैं, बहुत लोग कोरिएंडर देते हैं। देखिए दिल लीफ है, दिल लीफ को मैं फाइनली चॉप कर लूँगा, उसका जो स्टिक है उसको निकाल के और फाइनली चॉप करके इसको भी उसका अंदर दे देंगे। ये भी बहुत अच्छा टेस्ट होता है। बहुत लोग कोरिएंडर देते हैं, कोई मिंट देते हैं, कोई रोज़मेरी देते हैं। आपको जैसा फ्लेवर है आप दे सकते हैं, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ये बहुत झटपट बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत ही अच्छा डिश है। अभी दिल लीफ फाइनली चॉप कर लिया, इसको अभी क्रैब के साथ मिक्स कर देंगे। इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा होता है।
लाइटली प्रेस करके अच्छा से चिपका लेना। थोड़ा से देंगे लेमन जूस। लेमन जूस आप चाहे तो वो ग्रीन हर्ब्स के साथ मिक्स करके भी यूज कर सकते हैं। मेक श्योर ग्रीन हर्ब्स इस तरह का चिपका दें ताकि फ्राई का टाइम पे, कोटिंग का बाद फ्राई का टाइम पे खुल के ना आ जाए। ये सारा चीज़ एक साथ हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके ऊपर से कोटिंग कर लेंगे। कोटिंग का टाइम पे लाइटली प्रेस कर करके आप अच्छा से कोटिंग कर देना, नहीं तो वो फ्राई का टाइम पे खुल के आ जाएगा। मेरे दूसरे वीडियो देखने के लिए आप सिंपली गूगल में या यूट्यूब में सर्च कीजिए chef C H E F chef H R Khan, वहाँ आपको मेरा सारा वीडियो मिलेगा। ये सिर्फ कुकिंग चैनल नहीं है, यहाँ मैं बहुत तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाया, जॉब कैसे पाएँ, बिजनेस कैसे स्टार्ट करें, अच्छा शेफ कैसे बने, फूड एंड हाइजीन कैसे मेंटेन करें, हर तरह का वीडियो वहाँ है। मैं अपना लाइफ का जो थर्टी फाइव इयर्स experience वो आपको मैं शेयर किया, वो रियल experience है, मीन्स यार Practical experience है। कोई किताब में पढ़ा हुआ बात मैं नहीं बोलता हूँ, मैं प्रैक्टिकली जो करता हूँ वो बोलता हूँ। देखिए मैं कोटिंग कर लिया, कितना नाइसली कोटिंग हो गया। अच्छा से कोटिंग करना, नहीं तो वो निकल के आ जाएगा फ्राई करने का टाइम में। हाथ से प्रेस कर करके अच्छा से कोटिंग करना। और किसी तरह का वीडियो आपको चाहिए तो आप मुझे रिक्वेस्ट करना, मैं कोशिश करूँगा आपका रिक्वेस्ट के मुताबिक वीडियो बनाने का। ये डिश झटपट हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। क्रैब पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लेकिन हम मीडियम टू लो फ्लेम में करना, हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं करना। जब पक के आएगा देखना उसका कलर ब्राउन हो जाएगा, तब निकाल लेना। देखिए मैं एक बार इसको टर्न कर दूंगा, देखिए कितना क्रिस्पी हो गया, देखने में कितना क्रिस्पी लग रहा है। अब इसको हम प्लेटिंग करेंगे, इसमें थोड़ा सलाद देंगे और ग्रीन कोरिएंडर चटनी है, curry योगर्ट है और चिल्ली सॉस है। ये सब मेरा चैनल में है, आप देख लीजिएगा। आप चाहे तो दूसरा टाइप का कुछ चटनी भी दे सकते हैं जो आपको पसंद आए। मेरे इस चैनल को ज़रूर Subscribe करना और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि मेरे वीडियो आते ही आप लोगों को मिल जाए। ये ऐश्वर्या है, इसका सेक्शन में ही क्रैब बनता है, ये हमारे साथ काम करती है। ये ऐश्वर्या है, हमारे पास काम करती है और ये एक क्रैब का स्पेशलिस्ट है, क्रैब यही बनाती है। बहुत ही नाइस डिश है ये, soft shell crab with green herbs हम यूज किए हैं। ये बहुत ही नाइस डिश है, रेस्टोरेंट पे बहुत चलता है। आप अपना घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें और हमें बताएं आपका कैसा हुआ। Thank you for watching my video. अपना ख्याल रखें और मेरा दूसरा वीडियो का इंतज़ार करें। Thank you.
Bye.